हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Quality Education के अपने इस प्लेटफॉर्म पर। एक बहुत बड़ी वैकेंसी eo और ro की वैकेंसी, इसका सिलेबस आज जारी हो चुका है। आप सबके पिछले वीडियो पर बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि सर इसके बारे में कुछ जानकारी दीजिए, तो मैं आज इसके बारे में एक तो सिलेबस के बारे में बताने वाला हूँ और क्या इसकी रणनीति होने वाली है, इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको इस वैकेंसी की इंपॉर्टेंस बताता हूँ। देखिए, eo एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो नगर पालिका में, ये भी रेवेन्यू ऑफिसर, ये भी नगर पालिका, जो भी हमारे नगरीय निकाय है वहाँ पर ये ऑफिसर्स होते हैं। ठीक है, eo मैं पहले इसकी इंपॉर्टेंस बता रहा हूँ। eo अगर हम सातवें वेतन आयोग के हिसाब से इसको देखें तो इसके एल इलेवन की ये पोस्ट है। ग्रेड पे की बात करो तो ये बयालीस सौ ग्रेड पे की पोस्ट है। यानी जब हम आर ए एस का एग्जाम देकर, जिसमें हमें प्री मेंस और इंटरव्यू देने के बाद अगर आपको तीन सौ के आसपास आपको रैंक मिलती है तो आपको तहसीलदार के आस आपको पोस्ट आपको मिल सकती है। तो तहसीलदार के बराबर की ग्रेड पे और उसी लेवल की ये है और ये इतनी ही इंपॉर्टेंस भी रखती है। ध्यान रखना, हम कई बार जब आर एस का एग्जाम देते हैं तो आपको लगता हो कि तहसीलदार में बहुत बड़ी पोस्ट है, तो ये भी उसी लेवल की पोस्ट है, उस तरह की इसकी पोस्ट को आप मान सकते हैं। और ro जो है, ro उससे भी एक लेवल बढ़कर एल ट्वेल्व की पोस्ट और अड़तालीस सौ ग्रेड पे, यानी जब आर एस में तो ये स्टेट सर्विस में भी आ जाता है अड़तालीस सौ ग्रेड पे, तो अड़तालीस सौ ग्रेड पे की पोस्ट है। तो एक तो ये समझ लेना इस चीज़ को कि पोस्ट वाकई में बहुत बड़ी है, उसी लेवल से आपको तैयारी करना, उसी लेवल का आपको कंपटीशन भी देखने को मिलेगा। यहाँ पर हमारे बहुत सारे आर एस अलाइड के जो साथी हैं जिनको अलाइड की पोस्ट मिली है, तो वो तो लगभग लगभग सभी के सभी वापस इस पोस्ट की भी तैयारी करें, क्योंकि आप देखेंगे तुलनात्मक रूप से आर एस से बहुत छोटा सिलेबस है, मेंस एग्जाम में यहाँ पर आपको नहीं लिखना है, है ना। मेंस सबसे बड़ी बाधा होती है, मेंस एग्जाम जैसा एग्जाम यहाँ पर नहीं है। और सिलेबस प्री की तुलना में भी छोटा है, यानी कि सिलेबस की तुलना में करें तो सिलेबस बहुत छोटा है, लेकिन पोस्ट की तुलना करें तो पोस्ट अपना में बहुत बड़ी है। एक बात जरूर है कि कंपटीशन बहुत टफ होगा, क्योंकि पोस्ट बहुत तुलनात्मक रूप से पोस्ट बहुत कम है। इस पोस्ट के साथ ए एन की पोस्ट भी निकली, लेकिन ए एन का ग्रेड वो तो चौवन सौ आर एस के बराबर है, लेकिन उसका सिलेबस और उसकी योग्यता अलग है। इसकी योग्यता है केवल ग्रेजुएट, हालांकि आपको सारा विजेंद्र सर ने जो वीडियो बनाया उसमें बता दिया है, ग्रेजुएट होने के बाद कोई भी इस एग्जाम को दे सकता है। अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखी है आप इसके लिए एलिजिबल है, आप किसी भी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन है आप एग्जाम को दे सकते हैं। तो ये तो हो गई इसकी इंपॉर्टेंस। अब आज जो इसके सिलेबस जारी हुआ उस पर बात कर लेते हैं, पैटर्न के बारे में बात कर लेते हैं। आज टेस्ट सीरीज के बारे में पूछ रहे थे, आप कोर्स के बारे में बात कर रहे थे, मैं उसके बारे में बताने वाला। बहुत ही बेहतरीन कोर्स और बहुत ही बेहतरीन टेस्ट सीरीज आपको मिलने वाली है। तो बात करते हैं, तो पहले तो जान लेते हैं इसका पैटर्न क्या है। पैटर्न 120 अंकों का पैटर्न होने वाला है, स्नातक स्तर का होने वाला है, वस्तुनिष्ठ प्रकार का होने वाला है। तीन चीजें क्लियर होगी, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से आएंगे, कोई सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं आएंगे। 120 प्रश्न होने वाले और 120 अंक के होंगे। 120 अंक और 120 सवालों को दो हिस्सों में बांटा है, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए में जीके आएगा, जीके वाला पार्ट, उस जीके में पार्ट में भी देखना क्या आएगा। यहां पर दिया हुआ है भारतीय संविधान, राजनीतिक व्यवस्था एवं शासन प्रणाली, राजस्थान की राज्य व्यवस्था नहीं लिखे लेकिन सिलेबस में दे रखा। तो इंडियन पॉलिटी और राजस्थान पॉलिटी आपको पढ़ना है।
राजस्थान का इतिहास, कला, संस्कृति, परंपरा, विरासत, यानी केवल राजस्थान के इतिहास और कला संस्कृति पढ़ना है, इंडियन कल्चर और इंडियन हिस्ट्री इसमें नहीं दिया हुआ है। इसके अलावा राजस्थान का भूगोल लिखा हुआ है, यानी विश्व और भारत का भूगोल आपको नहीं पढ़ना है, केवल राजस्थान का भूगोल पढ़ना है। और करंट अफेयर्स वही है जो आरएस में आती है वैसा, यानी इसमें साइंस नहीं है, मैथ्स रीजनिंग नहीं है, जिसमें साइंस के कैंडिडेट को दिक्कत आती है वो वाला पोर्शन इसमें नहीं है। तो अगर तुलनात्मक रूप से देखेंगे तो आरएस की तुलना में बहुत छोटा सिलेबस है जीके वाला पोर्शन। ये आने वाला है अस्सी सवाल आने वाले, अस्सी अंक के ही आने वाले। अब पार्ट बी जो है वो थोड़ा सा इस एग्जाम को मुश्किल बनाता है, और ध्यान देना असली मेरिट जो बनेगी, जो सिलेक्शन होगा वो पार्ट बी से होगा, क्योंकि पार्ट ए में तो लगभग कॉमन सभी ने पढ़ रखा है, जिन्होंने भी आरएस का एग्जाम दिया होगा, आरएस प्री दिया होगा, या जो पटवारी वीडियो इनकी तैयारी कर रहे हैं, उन सबने पार्ट ए तो सभी ने पढ़ रखा है, लगभग लगभग सभी की तैयारी बराबर है। असली जो कंपटीशन होने वाला, असली जो सिलेक्शन देने वाला वो है पार्ट बी, जो चालीस अंक है ये, पर ये चालीस अंक अपनी अलग से इंपॉर्टेंस रखते हैं। इसमें क्या आने वाला है, ये राजस्थान नगर पालिका अधिनियम दो हज़ार नौ के बारे में आएगा, नगरीय निकाय संबंध जो विविध नियम है और योजनाएं हैं उनके बारे में आने वाला। आज इसका विस्तृत सिलेबस भी जारी हो चुका है, ठीक है। तो ये पोर्शन ऐसा है जो नया है और थोड़ा सा तुलनात्मक रूप से कठिन है। किस तरह से इसको करना है मैं इस पर बताने वाला हूं। हमने इसके लिए वीडियो कोर्स जो आपकी डिमांड थी उसको भी लॉन्च कर दिया, आपकी डिमांड थी टेस्ट सीरीज उसको भी हमने लॉन्च कर दिया है। वीडियो कोर्स तो आज से ही आपको अवेलेबल हो जाएगा। टेस्ट सीरीज में अगले संडे को आपका उसका पहला शेड्यूल मिल जाएगा और उसके अगले संडे से आपका टेस्ट शुरू हो जाएगा। टेस्ट का पैटर्न बिल्कुल वही रहेगा जैसा हम आरएस में और अदर वैकेंसी में जारी करते हैं। बीस टेस्ट रहेंगे जिसमें बारह टॉपिक वाइज टेस्ट रहेंगे। टॉपिक वाइज एक एक टॉपिक करते हुए आप टेस्ट देंगे और उसके बाद आठ टेस्ट फुल लेंथ होंगे बिल्कुल एग्जाम पैटर्न पे, ताकि आपकी टॉपिक वाइज तैयारी भी हो जाए, फुल लेंथ भी। पहले कोर्स के बारे में बात करता हूँ। कोर्स के साथ ही हमने टेस्ट सीरीज को बिल्कुल फ्री रखा है। कोर्स आप Quality Education ऐप में जाइए, प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे आपको कोर्स खुल जाएगा। eo का ही कोर्स पहले नंबर पे है और यहाँ पर आपको ये कोर्स मिल जाएगा। फीस तुलनात्मक रूप से हमने बहुत कम रखी है, जिस लेवल की ये वैकेंसी उस तुलना में अगर देखें तो ये बहुत कम, चार हज़ार हमने इसकी फीस रखी है। कईयों को हो सकता है चार हज़ार फीस लगे कि सर बहुत ज़्यादा है, लेकिन इस पोस्ट की अगर आप तुलना करेंगे, जब अगर आप नौकरी लग जाएंगे तो आपको लगेगा चार हज़ार फीस बहुत कम है। चार हज़ार फीस इसलिए है क्योंकि सिलेबस तुलनात्मक रूप से काफ़ी बड़ा, काफ़ी वीडियोज इसमें आने वाले हैं। सर्वर की कॉस्ट भी अपने आप में बहुत बड़ी होती है और टीचर की कॉस्ट भी अपने आप में बहुत बड़ी होती है उस तुलना में, और इस वैकेंसी की तुलना में देखिए तो फीस कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। और इसी कोर्स के साथ चार हज़ार फीस में ही इसकी टेस्ट सीरीज आप सभी के लिए निःशुल्क रहेगी जो भी कोर्स को ज्वाइन करेगा। इस कोर्स में कंप्लीट, इस कोर्स में दोनों ही, चाहे पार्ट ए हो सामान्य ज्ञान का अस्सी अंक का, ये भी आपको मिलने वाला है। पार्ट बी जो है नगर पालिका अधिनियम योजना, ये भी आपको मिलने वाला है। ये कंप्लीट पोर्शन जो पार्ट बी है ये मैं ही आपको पढ़ाने वाला हूँ और बहुत ही बेहतरीन तरीके से ये आपको मिलने वाला है। मुझे लगता है कि ये पार्ट बी एक बार आप वीडियो अच्छे से देखना, के बाद कोई दिक्कत आपको इसमें नहीं रहने वाली है। और उसके बाद आप टेस्ट प्रैक्टिस करेंगे तो लगभग लगभग ये पूरा पोर्शन आप कवर कर लेंगे। अब थोड़ा सिलेबस पर डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद इसकी रणनीति में मैं थोड़ी सी बात करूंगा। उसके बाद आपके कोई भी डाउट हो, सवाल आप मुझे कमेंट में लिखना, मैं ज़रूर उसका भी जवाब दूंगा। ध्यान रखना, बहुत अच्छी पोस्ट है, बहुत बड़ी पोस्ट है, बहुत ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी की तरह, इसको आपको मिस नहीं करना। आरएस के लेवल की वैकेंसी ज़रूर है, लेकिन आरएस जितना कंपटीशन आपको इसमें नहीं मिलेगा, आ, उस लेवल का कंपटीशन, हाई लेवल जो कंपटीशन होता है, क्योंकि आरएस में स्टेट सर्विस भी होती है, उस स्टेट सर्विस में ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट आते हैं जो ऑलरेडी कॉलेज लेक्चरर हैं, ऑलरेडी सबऑर्डिनेट में सर्विस में बहुत सारे लोग काम करते हैं, कॉलेज प्रोफेसर, लेक्चरर, तो स्कूल लेक्चरर, वो कंपटीशन देखने को आपको नहीं मिलेगा। थोड़ा सा जो कैंडिडेट आएंगे उसका लेवल कम होगा, हालांकि उस रूप से संख्यात्मक रूप से कंपटीशन जरूर हो सकता है, तो अच्छे से तैयारी जरूर करनी है इसकी। सिलेबस पर थोड़ी सी बात करते हैं। सिलेबस देखो, पार्ट ए में पहले बात कर रहे हैं सामान्य ज्ञान की। सामान्य ज्ञान में जो राजस्थान का इतिहास, कला, संस्कृति, साहित्य, परंपरा, यानी इतिहास और संस्कृति, लगभग पूरा का पूरा इतिहास का सिलेबस वही है जो आर एस प्री में आपको दे रखा है। आप कल्चर का देखिए, कल्चर भी वो का वही सिलेबस है, ठीक है। बुक्स के बारे में भी आपको बता दिया था, मदन सर का इसमें वीडियो आया था, ये मेरा वीडियो इसमें पहली बार आ रहा है। इसके बाद आप देखिए राजस्थान का भूगोल, वही पूरा का पूरा सिलेबस यहाँ पर आ चुका है, तो इसमें बहुत ज़्यादा डिस्कस करने की जरूरत नहीं, आपने सभी ने ये देख भी लिया होगा आज। ये पूरा भारतीय संविधान है, भारतीय संविधान और राजनीतिक व्यवस्था, तो पूरा भारतीय संविधान आप देखिए वो का वही संविधान है जो आपको यहाँ पर आर एस प्री में दे रखा है। लोकनीति वाला पोर्शन भी इस राजस्थान के साथ है, वही संविधान सभा, भारतीय संविधान की विशेषता, संवैधानिक संशोधन, उद्देश्य का मूल अधिकार, राजनीतिक तत्व मूल करते हुए सारे के सारे, ठीक है, ये सारा का सारा वही सिलेबस है। ये राजस्थान की राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था, पूरे के पूरे वही टॉपिक आगे, वही लोकनीति और अधिकार, यानी ये सिलेबस जो जीके वाला पोर्शन है ये तो पूरा का पूरा सिलेबस वही है जो कि आर एस प्री का सिलेबस रहता है। अगर आपने आर एक बार भी आर एस प्री की तैयारी की या फिर अगर आपने पटवार वीडियो की भी तैयारी की है तो मैं मानता हूं कि आपका पार्ट ए तैयार करने में आपको कोई भी मुश्किल नहीं आने वाली है। हालांकि ऐसा हो सकता है कि अच्छा लेवल आए सवालों का, लेकिन पार्ट ए किया जा सकता है। असली जो मुझे लगता है कि सिलेक्शन दिलाएगी या जो मेरिट तय कराएगा वो पार्ट बी होगा, उस पर थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। ये समसामयिक घटनाएं, ये भी लगभग वही है जो आरएस के सिलेबस में आती है। पार्ट बी ये राजस्थान नगर पालिका अधिनियम में सारा का सारा आपको नगर पालिका गठन और शासन के बारे में, कार्य संचालन, वार्ड समिति, नगर पालिका संपत्ति, नगर पालिका वित्त और नगर पालिका निधि, ये सारे के सारे टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं। इसके अलावा राजस्थान नगर पालिका जो सामान्य कार्य अनुबंध नियम उन्नीस सौ चौहत्तर वाला है और नगर पालिका कार्य संचालन नियम दो हज़ार नौ, ये भी साथ में पढ़ने। इसके अलावा इसका अलग से सिलेबस और दिया है, राजस्थान नगर पालिका समिति को शक्तियां कर्तव्य करते नियम दो हज़ार नौ। नेक्स्ट पार्ट में जो है, नेक्स्ट पार्ट में वो भी कोई, ये बहुत ईजी है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन यहाँ से इंपॉर्टेंट सवाल जरूर बनेंगे। यहाँ पर स्वच्छ भारत मिशन, देखो महत्वपूर्ण योजनाएं जो भी शहरी क्षेत्र में महत्वपूर्ण योजनाएं चल रही है वो आने वाली, जैसे स्वच्छ भारत मिशन, इंदिरा रसोई योजना, ये तो राजस्थान सरकार की योजना है, प्रधानमंत्री आवास योजना, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना, अमृत मिशन, हृदय योजना, शहरी राष्ट्रीय आजीविका जो एन यू एल एम चल रहा है, इंदिरा गांधी क्रेडिट कार्ड योजना।
जो शहर में योजनाएं चल रही हैं उन सारे योजना के बारे में। और कितनी अच्छी बात यह है कि आपको योजनाओं के नाम भी दे रखे अभी किन किन योजनाओं से पूछने वाले हैं, तो इन योजनाओं से सवाल बनने वाले हैं। यहाँ से इन दोनों पार्ट से मिलाकर, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, इन दोनों पार्ट से मिलाकर टोटल 40 सवाल आने वाले हैं 40 नंबर के, और ये बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। हमने जो कोर्स बताया है उसमें कंप्लीट दोनों पार्ट मिलेंगे, पार्ट ए और पार्ट बी 120 नंबर के। और जल्द ही आपको अगले संडे से ही टेस्ट सीरीज का शेड्यूल भी मिल जाएगा और टेस्ट सीरीज भी शुरू हो जाएगी। बाकी ये कोर्स जिसके बारे में मैंने बात की थी अभी आपको, अगर आप ये कोर्स ज्वाइन करते हैं तो टेस्ट सीरीज इसके साथ निःशुल्क रहेगी और कोर्स बहुत ही बेहतरीन, आपको लगभग लगभग अभी सारी क्लासेस मिल जाएगी। कुछ क्लासेस जो अभी रिकॉर्ड हो रही है वो भी धीरे धीरे आपको सारी की सारी मिलती रहेगी। बाकी कोई और भी डाउट्स हो, आपके सवाल हो, आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं। मैं अगले वीडियो में ज़रूर उनके जवाब देने की कोशिश करूँगा। और भी जैसे मुझे लगता है कि जैसे एक आपका प्राथमिकता क्रम वाला सवाल भी था, मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको भी बहुत अच्छे से आपको सारी सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। और भी कोई डाउट्स हो, सवाल हो, आप मुझे कमेंट हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.